So guys finally Xiaomi 14 series का इंडिया लॉन्च कंफर्म हो चुका है और यह सीरीज 7 मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च की जाएगी। हालांकि ग्लोबल मार्केट में इस सीरीज के अंदर तीन स्मार्टफोन Xiaomi 14 इसका प्रो वेरिएंट और अल्ट्रा वेरिएंट्स देखने को मिले थे, लेकिन इंडियन मार्केट में इस सीरीज के प्रो और अल्ट्रा को लॉन्च नहीं किया जाएगा। केवल वेनिला Xiaomi 14 ही इंडिया के अंदर आने वाला है। इस फोन के बारे में दोस्तों सभी कंफर्म डिटेल बाहर आ चुकी है। सो आज की इस वीडियो में गाइस हम Unboxing टाइप में बात करेंगे इस फोन के सभी फीचर्स के बारे में। साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन भारतीय मार्केट में किस प्राइस पर लॉन्च किया जा सकता है। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि Xiaomi 14 series का वेट काफी कस्टमर्स काफी टाइम से कर रहे हैं। हालांकि फिलहाल इस सीरीज के अंदर केवल आपको वेनिला Xiaomi 14 smartphone ही देखने को मिलेगा, लेकिन यह स्मार्टफोन एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें बेहतरीन फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो जल्दी से बात करते हैं दोस्तों इस फोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं कि इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहने वाला है। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है और कुछ ऐसा स्मार्टफोन यहाँ पर हमें ये देखने को मिलने वाला है, जिसके बैक साइड में गाइस आपको ग्लॉसी ग्लास की बॉडी देखने को मिलती है। साथ ही स्क्वायर शेप में triple camera setup flash light के सपोर्ट के साथ में आपको दिया गया है। वहीं अगर फ्रंट साइड की बात करते हैं तो फ्रंट साइड में गाइस यहाँ पर आपको एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में आएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का डिजाइन काफी बढ़िया रहने वाला है, डेफिनेटली काफी कमाल की फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.36 इंचेस की एक LTPO AMOLED display देखने को मिलेगी जो कि 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। साथ ही 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले में 3000 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, तो कलर्स वगैरह काफी बढ़िया रहने वाले हैं और डेफिनेटली काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है और इसका एंटूटू स्कोर लगभग 2 मिलियन से भी ज्यादा है। तो डेफिनेटली गाइस यहाँ पर आप गेमिंग वगैरह काफी स्मूथली कर पाएंगे। वहीं टॉप वेरिएंट में आपको ट्वेल्व जीबी तक के रैम ऑप्शंस देखने को मिलेंगे जो कि वन टीबी तक के स्टोरेज के साथ में आएंगे। तो परफॉर्मेंस वाइज दोस्तों यहाँ पर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन है, डेफिनेटली काफी कमाल की स्पीड वगैरह यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर साइड में स्क्वायर शेप के अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसका मेन सेंसर रहेगा दोस्तों 50 मेगापिक्सल का जो कि हंटर 900 सेंसर रहेगा। साथ ही ओएस का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस एंड 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाएगा। अगर स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में बात करते हैं तो फ्रंट साइड में गाइस यहाँ पर आपको एक पंच होल का कटआउट देखने को मिलता है, जिसमें 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको दिया जाएगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर कैमरे के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन में बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 4600 610 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, जो कि 90 वाट की वायर चार्जिंग के सपोर्ट के साथ में आती है। साथ ही 50 वाट की वायरलेस चार्जिंग एंड 10 वाट की रिवर्स चार्जिंग भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, पिछले हफ़्ते भारत में हाइपर ओएस को लॉन्च किया गया था। Xiaomi का यह स्मार्टफ़ोन हाइपर ओएस के साथ में आने वाला भारत का पहला स्मार्टफ़ोन रहेगा। साथ ही 5G की कनेक्टिविटी के साथ में गजब की स्पीड यहाँ पर आपको मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर बात करते हैं स्मार्टफ़ोन के कुछ और फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिलता है। साथ ही यूएसबी टाइप सी के सपोर्ट के साथ साथ स्टीरियो स्पीकर्स का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफ़ोन की प्राइसिंग के बारे में तो फ़ोन की प्राइसिंग हो सकती है अप्रॉक्स सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड के आसपास। इसके साथ ही इसे स्मार्टफ़ोन सेवेंथ मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च होने वाला है। सो इसी थी सारी इन्फॉर्मेशन Xiaomi 14 स्मार्टफ़ोन के सभी फीचर्स के बारे में। आप हमें बताइएगा आप इस फ़ोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फ़ोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहे। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए good bye, have a nice day.